आगर कोई हमारे हाथ से हमारी उंगलियां काटने की कोशिश करे या हमारी भुजाओं से हमारी हथेली काटने की कोशिश करे तो किस तरह का कश्ट होगा आपको वही कश्ट पहुंचाया है चाइना ने हमें लदाक पर अपनी लालची नजरें गड़ा के और वहां हमारी सीमा का एक एक इंच बचाते हुए हमारे 20 जवान शहीद हो गए है क्या भूल पाएंगे आप उनकी माओं के आंसू उनकी विद्वाओं की चीखें और उनके बच्चों के दिये बलिदान को क्या ये सोचना ठीक है कि सेनाओ का जो सरहदों पे जो युद्ध होता है वो सिर्फ सरकार का होता है क्या उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है क्या हम भूल गए वो बक्त जब महात्मा गानीजी ने कहा था अगर अंग्रेजों की रीड तोड़नी है भारत में उनके बनाए हुए हर उत्पादन का वहिशकार करना पड़ेगा तो क्या ये जरूरी नहीं है कि हम भी इस युद्ध में हिस्सा ले क्योंकि लदाक सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा नहीं है भारत की असमीता का एक बहुत बड़ा हिस्सा है भारत की थेली है हम उसे किसी तर सक्षbifter है उनको रिटर्स आते हैं रेवनिउस आते हैं औरगनाइजेशन पर उन सब का वहिशकार करें ता कि वह उस संपत्ती से जो यहां से इंडिया से इकठी कर के जाते हैं उस संपत्ती से हत्यार खरीट के हमारे सैनिक्तों के सीने चनि करते तो क्या हम इस युद में ह और इस युद में हिस्सा लेके भारत को जिताएंगे जैहिंद